jharkhand news में आपका स्वागत है। चलिए जानते हैं सुबह से लेकर शाम तक की तमाम बड़ी खबरों को। इससे पहले आप Jharkhand के किस जिले से news को देख रहे हैं, हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताइए। साथ ही डेली अपडेट रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को दबाना बिल्कुल ना भूले। आज का लाइक एम 500 है, उम्मीद करते हैं आप इसे जरूर पूरा करेंगे। सरकार बिना ट्रिपल टेस्ट कराए पंचायत चुनाव कराएगी। मुख्यमंत्री Hemant सोरेन ने कहा है कि पंचायत चुनाव नहीं होने से Jharkhand सरकार को 700 से 800 करोड़ रुपए का नुकसान हो चुका है। जिस ट्रिपल टेस्ट के बारे में हमेशा सदन में बात आ रही है, उसमें सर्वोच्च न्यायालय के आदेश में कहीं यह नहीं कहा गया है कि ट्रिपल टेस्ट कराए बगैर पंचायत चुनाव नहीं होगा। यदि ऐसा रहता तो उड़ीसा, बंगाल, बिहार, तमिलनाडु, कर्नाटक, महाराष्ट्र में पंचायत चुनाव नहीं होता। Jharkhand में 2021 से पंचायत चुनाव लंबित है। विपक्ष इस मामले में दोहरी नीति अपना रहा है, चुनाव भी करने के लिए दबाव बना रहा है और ट्रिपल टेस्ट भी कराने की बात करता है। यानी चित भी मेरा पट भी मेरा। मुझे तो यह जानकारी मिली है कि विपक्ष मुखिया को सड़क पर उतारने का माहौल बना रहा है। मुख्यमंत्री Hemant सोरेन ने कहा कि विधानसभा में भी पिछड़ी जाति के कई सदस्य हैं, यह कहा आरक्षण है। ट्रिपल टेस्ट कराने में समय लगेगा और सरकार को धन की भी हानि होगी। ट्रिपल टेस्ट पर भविष्य में निर्णय लेंगे। जहां ओबीसी बहुल क्षेत्र है वहां तो ओबीसी चुनकर आएंगे ही, इसलिए सरकार बिना ट्रिपल टेस्ट कराए पंचायत चुनाव कराएगी। Jharkhand में इस बार सरहुल में निकलेगी शोभा यात्रा। प्रकृति पर्व सरहुल को लेकर तैयारियां शुरू हो गई है। पिछले दो सालों से कोरोना के कारण शोभा यात्रा नहीं निकाली जा सकती थी, लेकिन इस बार सब कुछ ठीक रहा तो 4 अप्रैल को भव्य जुलूस निकाला जाएगा, जिसकी तैयारी शुरू हो चुकी है। इसी तैयारी के सिलसिले में कल केंद्रीय सरना समिति के अध्यक्ष अजय तिर्की की अध्यक्षता में सिरोम टोली में धार्मिक सामाजिक संगठनों की बैठक हुई। बैठक में अजय तिर्की ने कहा कि कोरोना महामारी के मद्देनजर पिछले दो वर्ष समिति की ओर से सरकार की गाइडलाइन का पालन करते हुए सिर्फ पूजा अर्चना कर सरहुल पर्व का आयोजन किया गया। मॉब लिंचिंग मामले में सख्त हुई Hemant सरकार। Jharkhand में पिछले कुछ सालों के दौरान हुई मॉब लिंचिंग की घटनाओं को लेकर सूबे की Hemant सरकार ने सख्त रुख अख्तियार करते हुए अहम कदम उठाया है। राज्य सरकार ने मॉब लिंचिंग के मामलों में त्वरित निपटान के लिए फास्ट ट्रैक कोर्ट के गठन कराने का फैसला किया है, ताकि इसके पीड़ितों को जल्द से जल्द त्वरित न्याय उपलब्ध कराया जा सके। Jharkhand के संसदीय कार्य मंत्री आलमगीर आलम ने विधानसभा की कार्यवाही के दौरान एक लिखित सवाल के जवाब में कहा कि Jharkhand में साल 2016 से लेकर अब तक मॉब लिंचिंग की करीब 46 मामलों को अंजाम दिया गया। उन्होंने सदन को बताया कि मॉब लिंचिंग की इन घटनाओं में करीब इक्यावन अभियुक्तों को आजीवन कारावास की सजा सुनाई गई, जबकि इसके पीड़ितों को करीब उन्नीस हजार नौ सौ रुपये मुआवजा के तौर पर आवंटित किए गए हैं। उन्होंने सदन को बताया कि मॉब लिंचिंग मामलों के त्वरित निपटान के लिए फास्ट ट्रैक के गठन करने का मामला सरकार के पास विचाराधीन है।
ड्राइविंग लाइसेंस के लिए ऑनलाइन आवेदन करने की तारीख बढ़ी। मैनुअल ड्राइविंग लाइसेंस को ऑनलाइन कराने के लिए लोग अब मंगलवार तक आवेदन दे सकेंगे। पूर्व में डीटीओ की ओर से आवेदन देने की अंतिम तिथि 12 मार्च रखी गई थी। लोगों की जरूरतों को देखते हुए तिथि बढ़ाई गई है। इस अवधि के बाद डीटीओ कार्यालय में कोई भी आवेदन स्वीकार नहीं किया जाएगा। डीटीओ कार्यालय की ओर से मिली जानकारी के अनुसार 12 मार्च तक कुल छब्बीस सौ बासठ आवेदन मिले हैं। इनमें से सोलह सौ बावन लोगों के डीएल ऑनलाइन हो चुके हैं, जबकि 760 आवेदन का अप्रूवल बाकी है। वहीं 250 आवेदनों की एंट्री बाकी है। डीएल ऑनलाइन कराने के लिए 19 फरवरी से आवेदन जमा लिए जा रहे हैं। सीवान से Ranchi जा रही बस रामगढ़ के घाटी में कंटेनर ने मारी टक्कर। Ranchi पटना राष्ट्रीय राजमार्ग 33 पर रामगढ़ थाना क्षेत्र अंतर्गत चुटूपालू घाटी में सोमवार की सुबह करीब चार बजे सीवान से Ranchi जा रही यात्री बस को एक कंटेनर ने सामने से जोरदार टक्कर मारी, जिससे यात्रियों से भरी बस पलट गई। इस दौरान बस खाई में गिरने से बाल बाल बची है। इस हादसे में लगभग एक दर्जन से अधिक यात्रियों को गंभीर चोटें आई है। Ranchi रेलवे स्टेशन पर 210 करोड़ खर्च होंगे। Ranchi रेलवे स्टेशन को भोपाल के रानी कमलापति रेलवे स्टेशन की तर्ज पर वर्ल्ड क्लास अत्याधुनिक सुविधाओं से युक्त बनाया जाएगा। Ranchi रेल मंडल ने इसके लिए 210 करोड़ रुपए का प्रस्ताव बनाया है। पूरी तरह तैयार होने के बाद यह विश्व स्तरीय मॉडल रेलवे स्टेशन अंदर और बाहर से बिल्कुल एयरपोर्ट जैसा दिखेगा। इस प्रस्ताव को अमल में लाने के लिए कई भवनों को ध्वस्त करने की भी बात कही गई है। मंजूरी के लिए प्रस्ताव को दक्षिण पूर्व रेल मुख्यालय भेज दिया गया है। Jharkhand में रेन वाटर हार्वेस्टिंग सिस्टम को लेकर अब भी नहीं है गंभीर। राजधानी Ranchi का भू जल स्तर दिन ब दिन पताल में जा रहा है। गर्मी की शुरुआत में ही शहर के कई मोहल्लों में पानी की किल्लत शुरू हो गई है। अगर शहरवासी वर्षा जल संरक्षण के लिए रेन वाटर हार्वेस्टिंग सिस्टम के निर्माण को लेकर गंभीर नहीं हुए तो शहर में पानी के लिए हाहाकार मच सकता है। प्रचंड गर्मी में स्थिति और भयावह हो सकती है। बता दें, Ranchi शहर में दो लाख पच्चीस हज़ार से अधिक भवन हैं, जिनमें से मात्र उन्नीस हज़ार नौ सौ अट्ठासी भवनों में ही रेन वाटर हार्वेस्टिंग सिस्टम का निर्माण किया गया है। शेष दो लाख भवनों में रहने वाले लोग आज भी भूजल का दोहन कर रहे हैं। तीन लाख किसानों को नहीं मिला ऋण माफी का लाभ। राज्य सरकार ऋण के बोझ से लदे किसानों का ऋण माफी कर रही है। इसके लिए अब तक नौ लाख से अधिक किसानों को चिन्हित किया गया है। कारण यह है कि सरकार ने ऋण माफी स्कीम का लाभ उन किसानों को ही देने का प्रावधान किया है जिनका खाता स्टैंडर्ड है। बता दें, एनपीए होने के कारण तीन लाख किसानों का खाता स्टैंडर्ड नहीं है। दूसरी ओर नौ लाख में से अब तक सरकार ने करीब तीन लाख पचहत्तर हज़ार किसानों का पंद्रह सौ करोड़ ऋण माफ कर दिया है। अगले वित्तीय वर्ष बाईस तेईस में भी ऋण माफी के लिए नौ सौ पंद्रह पॉइंट आठ सौ करोड़ रुपए का प्रावधान किया गया है।
Ranchi में अपराध नियंत्रण के लिए सात सदस्यीय टीम का गठन। राजधानी में अपराध पर रोकथाम, अपराधियों के सत्यापन और उन पर निगरानी रखने के लिए सिटी एसपी सौरभ ने छह सब इंस्पेक्टर को शामिल कर स्पेशल टीम गठित की है। टीम में लोअर बाजार थाना से अंशु उपाध्याय, सुखदेव नगर थाना से आशीष केसरी शामिल हैं। टीम का नेतृत्व पुलिस लाइन में पदस्थापित इंस्पेक्टर आलोक सिंह करेंगे। इनका मुख्य काम आर्म्स एक्ट, रंगदारी और फिरौती के लिए अपहरण से संबंधित घटनाओं पर रोकथाम के अलावा मामले का खुलासा भी करना होगा। इससे संबंधित आदेश सिटी एसपी ने जारी किया है। निजी स्कूलों में बीपीएल बच्चों की अस्सी हजार सीटें रिक्त। राज्य के मान्यता प्राप्त स्कूलों में नियमानुसार हर साल दस हजार सीटें बीपीएल बच्चों के लिए आरक्षित रखी जाती है। ऐसे में 2011-12 से लागू नियम के अनुसार अब तक एक लाख बीपीएल बच्चों का नामांकन होना चाहिए था, लेकिन दुर्भाग्य से मात्र इक्कीस हज़ार एक सौ अठहत्तर बीपीएल बच्चों का ही नामांकन निजी स्कूलों में हो पाया है। दस वर्ष में लगभग अस्सी हज़ार सीटें रिक्त रह गई है। निजी स्कूलों में हर साल बीपीएल बच्चों के लिए आरक्षित सीटों रिक्त रह जा रही है। स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग ने पिछले दस साल में निजी स्कूलों में नामांकित बीपीएल बच्चों के आंकड़े जारी किए हैं। इसके बाद यह खुलासा हुआ है। गुमला में ग्रामीणों ने सत्तर मवेशियों को किया जब्त। गुमला में ग्रामीणों ने सत्तर मवेशियों को जब्त किया है। बता दें, पिलखी गांव के ग्रामीणों ने शनिवार की रात्रि एक बजे तस्करी के लिए ले जा रहे सत्तर पशुओं के साथ एक नाबालिग को पकड़कर पुलिस को सौंप दिया है। पुलिस को सूचना मिलते ही गांव पहुंचकर सभी पशुओं के साथ पकड़े गए नाबालिग को थाने ले आया। जब्त पशुओं को स्थानीय किसानों को देखरेख के लिए जिम्मेनामा पर देने की तैयारी पुलिस कर रही है। Jharkhand सरकार के खिलाफ शिक्षकों ने खोला मोर्चा। वर्ष 2004 के बाद नौकरी करने वाले शिक्षक व अन्य सरकारी कर्मी रविवार को गुमला में पेंशन चेतना यात्रा निकाली और जिला अधिवेशन में पुरानी पेंशन व्यवस्था लागू करने की मांग को लेकर गोलबंदी आरंभ कर दी। National movement for old pension scheme के बैनर तले शिक्षक एवं कर्मचारी परमवीर अल्बर्ट एक्का स्टेडियम से पेंशन चेतना यात्रा निकाली है। शहर के मुख्य मार्गों में अपनी एकजुटता का प्रदर्शन करते हुए मुरली बगीचा स्थित माध्यमिक शिक्षक संघ भवन पहुंचे। होली में गढ़वा पुलिस की कड़ी नज़र। होली जैसे त्यौहार में अक्सर छोटी छोटी बात को लेकर कहासुनी होती रहती है। कई बार छोटी सी बात बड़ा आकार ले लेती है और समाज में सांप्रदायिक सौहार्द बिगाड़ने की आशंका बनी रहती है। लेकिन प्रशासन की हर बार कोशिश यही होती है कि समाज में जो भी त्यौहार मनाए जाएं वो शांति और आपसी भाईचारे के साथ मनाए जाएं। बता दें, थाना परिसर में होली महापर्व को लेकर शांति समिति की बैठक थाना प्रभारी बुधराम सामत की अध्यक्षता में हुई।
हजारीबाग का स्कूल जहां घर से लेकर आते हैं पानी, तब बनता है मध्याह्न भोजन। Jharkhand के हजारीबाग जिले में एक ऐसा स्कूल है जहां बच्चों के लिए मध्याह्न भोजन बनाने के लिए समिति को घर से पानी लेकर आना पड़ता है। यहां तक कि बच्चे भी पानी घर से लेकर आते हैं। खाने के बाद अपने बर्तन को भी धोने के लिए पानी नहीं मिल पाता। हम बात कर रहे हैं चुरचू प्रखंड के चरही के प्राथमिक विद्यालय फुसरी की। यहाँ पिछले ढाई साल से पानी का संकट है। Jharkhand में 20 लाख वाईफाई हॉटस्पॉट बनाने का लक्ष्य। PM Vani scheme department of telecommunication Jharkhand के डीडीजी सीपी सिंह ने पीएम वाणी योजना का उद्घाटन किया। अपने संबोधन में उन्होंने कहा कि पीएम वाणी एक ऐसी योजना है जिसमें केंद्र सरकार ब्रॉडबैंड इंटरनेट डाटा के द्वारा एक आय का स्रोत दे रही है। मतलब इंटरनेट डाटा से घर के आटे का जुगाड़। कोई भी व्यक्ति पब्लिक डाटा ऑफिस यानी पीडीओ बनाकर ब्रॉडबैंड कनेक्शन के द्वारा छोटे छोटे पैक बनाकर डाटा बेच सकता है, जिससे उन्हें एक निश्चित आय प्राप्त होगी। धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बॉल का बेल आइकन दबाइए। साथ साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दें। Thank you.